अलो फ्रेंज वेल्कम टू मैं चैनल आज है 25 डिसेंबर और आज हम जा रहा हैं बाहर टीनर के लिए हम जा रहे हैं फोर सेजन्स होटेल वाल्ड वाइट फोर सेजन्स होटेल एक काफी रिनाउन ब्रैंट है हम इससे पहले कभी गय नहीं थे तो हमने सोचा क्यों ना आज यहां जाया जाए राइट साइड में आपको बहुत सारे बिल्लिंग्स दीख रहे होंगे जो बहुत खुबसूरत है एक्चली यह मानेता टेक पार्क है जो के इंडिया के बीगेस्ट टेक पार्क में से एक है और यह काफी ब्यूटिफुल है अंदर से और रात के टाइम फ्लाई ओवर से बहुत ही अच्छा दिखता है और अब हम पहुच के हैं अल्मुस्ट होटेल यह होटेल के इंटरंस गेट है चलिए जलते हैं यह हैं इंटरंस लोबी एंड रिसेप्शन एरिया 25 डिसमबर के ओकेशन के लिए यहां पे बहुत अच्छे से डेकॉरेशन किया गया है आप देख सकते हैं क्रिस्टमस ट्री और ग्रीप्स बॉक्स तब सब कुछ क्रिस्टमस तीम के साबसे ही सजाया गया है हम आगे हैं क्यूरेट रेस्ट्रेंट आप देख सकते हैं सब कुछ क्रिस्मस सेलिप्रेशन के हिसाब से ही पूरे होटल को सजा गया है रेस्ट्रेंट्स भी वैसे ही थीम में सजा गया है जो कि काफी अच्छा लग रहा है चलिए देखते हैं अब इनके बॉफे स्प्रेड में क्या क्या है यहां पर हमें एक चीज़ देखने को मिला यहां पर सब के टेस्ट का ख्याल रखा गया है और यह सश्मी एक माल्टी कुजीन स्प्रेड है जहां पर टर्की हैम चिकेन मटन लैम और दूसरे सहवी तरीके का मीट यहां पर मौजूद था उसके साथ जैपनीज, चैनीज, इंडियन, अलग-अलग तरीके के बहुत साड़े यहां पर इंटरनेशनल डीश भी था काफी एलाबोरेटेड सैलड स्प्रेड था यहां पर आप उन में से कुछ भी चूज करके अपने हिसाब से भी उसको बना सकते हैं यह आप्शन भी था यह है लाइफ काउंटर जहां पर सीफूड है और यहां पर पीजा काउंटर भी है जहां पर अपने हिसाब से अपने पसंद से पीजा बना सकते हैं शेफ से या फी लाइफ काउंटर से आप सीफूड से लेक करके अपने हिसाब से बन्यम्या शाजकर काउंटर और बहुत तरीके किरेम यहांपे शूशी भी था चीज काउंटर इंडियन काउंटर में पाव भजी भी था, जो हमें बहुत अच्छा लगा, उसके लवा यहां पे वेज पुलाव और मतन था, इंडियन स्प्रेट भी काफी बड़ा था और बहुत चारे उसमें वराइटीज भी था स्पेशा एरबीन है! Спेशल एरबीन कुजन चाउंटर कोल्ड कट कॉम्बो एरिया और यह है डेजर्ट एंड आइस्क्रीन काउंटर डेजर्ट का वेराइटी काफी बरा था अटलीस 15-20 टाइपस के डेजर्ट तो थे ही मुझे परसिनली यह काउंटर सबसे पसंद आया तुकिया मुझे आक्चली डेजर्ट बहुत पसंद है और आपको केक्स और योगर्ट कई तेरे के सब कुछ यहाँ पर आपको दिख रहा होगा खाने का मन तो सब कुछ था लेकिन यह टाक्टिकली पॉसिबल नहीं था इसलिए हम सब कुछ खाने ही पाए होटेल की तरब से एक ब्यूटिफू लाइफ कंसर्ट आरिंज किया गया था जो एम्बियंस को और भी खुपसुरत बना रहा था तो आज का ब्लॉग यही पर ही खतम करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चानल को लाइक शियर और सब्सक्राइब जरूर करिए हमारे साथ बने रहने के लिए थैंक यू सो मच